भाइयों, कैसे हो आप? Dunki ड्रॉप फोर मतलब Dunki का ट्रेलर आ चुका है। दोस्तों, इस बार राजकुमार हिरानी और Shah Rukh Khan ने बहुत मस्त गेम खेला है। 2023 में fully violence mass masala action film ही हमें देखने को मिली है, जैसे कि पठान, जवान, गदर, एनिमल और आने वाली सलार। दोस्तों, ऑडियंस का मूड फ्रेश करने के लिए राजकुमार हिरानी सारी पब्लिक को एक ट्रेन से दूसरे ट्रेन में लेके जा रहे हैं। मतलब राजकुमार हिरानी इन सब वायलेंस फ़िल्मों से हटकर इमोशंस, ड्रामा, एक्शन, कॉमेडी जैसी Dunki फ़िल्म लेके आ गए हैं। ट्रेलर की बात करें तो Shah Rukh Khan किसी को अपनी 1995 की कहानी बता रहे हैं, जिसमें उन्हें चार उल्लू के पट्टे मिलते हैं और उनको लंदन जाना है। उसके बाद दोस्तों ट्रेलर में थोड़ी कॉमेडी दिखाई जाती है और Shah Rukh Khan और उनके दोस्तों का इंग्लिश सीखने का जुनून भी दिखाया गया है। उसके बाद दोस्तों ट्रेलर में दिखाया गया है कि Shah Rukh Khan और उनके दोस्त दूसरे देश में जाना चाहते हैं, लेकिन वो उसमें सफल नहीं हो पाते। फिर दोस्तों Shah Rukh Khan और उनके दोस्तों का इलीगल तरीके से दूसरे देश में जाने का संघर्ष दिखाया गया है। भाइयों, सब लोग कह रहे हैं कि Dunki का ट्रेलर इंप्रेस नहीं कर रहा। दोस्तों, ये राजकुमार हिरानी की स्ट्रेटजी है, वो सब कुछ ट्रेलर में नहीं दिखाते, वो डायरेक्ट पिक्चर में ही धमाका कर देते हैं। तो भाइयों, आपको हमारा रिव्यू कैसा लगा हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएँ और ऐसे रिव्यू देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। जय हिंद।